पर फिर से आप सब का बहुत बहुत स्वागत हमारे युटूप चैनल लाइव सीकुंदी में जियां दोस्तों बताने चाहूंगा अगर आपने वी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से लाल वर्डन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें वैल आइकन को प्रेश करना ना भूलें ताकि हम आप तक पहुंचा सके अपनी वीडियो सबसे पहले और आप सुन पाएं एक सिक बेतर स्टोरी जिया दोस्तों आपको बताने चाहूंगा हमारे इस चैनल पे हिंदी साथ के कभियों के बारे में सुतंता सिनानियों के बारे में राजा मार वीडियो को श्טर करते हैं आपको बताने चाहूंगा कि काका हात रसी बहती हात से कभी थे जिया दोस्तों उनकी कुछ कपता है इतनी प्रिश्यत दुहीं जिसकी बज़य से वो पूरे बिशम छा जाए जी हाँ दोस्तों आपको बताना चाहूंगा उनकी ऐसी काफी कुछ कब्टाई से बहुत ही ज़्यादा प्रश्य दोई जी हाँ दोस्तों काका हातरसी का असली नाम तरवू लाल गर्ग था मुफलिसी में जीवन गुजारने के बावजूत काका के चेहरे पर दर्द की क किसी को रोने नहीं दिया काका ने अपनी वसीयत में लगा था कि बेचाहते हैं कि उनके जाने पर कोई रोए नहीं बलकि सभी हसी के टहा के लगा कर हसें जी हाँ दोस्तों इसलिए जब सम्जान में काका कि च्चिता जल रही थी उस दिन बहां विसाल हस से कभी सम्मिलन का विजन हो रहा था जिहां दोस्तों है एक संयोग मात रही था कि जिस दिन काका का जन्म हुआ उसी दिन उन्होंने दुनिया को अलिबिदा कहां जिहां दोस्तों आई आपको बताता चलों काका हातरश की जीवन के बारे में उनकी जन्म और इस्तान तो दोस्तों काका हातरश का जन्म अगरवाल परवारक में 18 सितंबर 1906 को हुआ था इनके जन्म के 15 दिन बाद ही वीमारी के चलते इनके पिता की मिर्तियों हो गई काका की पिर्थम कब ता गुल दस्ता 1933 में प्रकासित हुई थी सन 1946 में काका की कचेरी नामक पहली पुस्तक प्रकासित हुई जिया दोस्तो इसी के साथ आपको बताता चलो कि कैसे बने प्रभूलाल गर्ग से काका जिया दोस्तो हात्रस सहर में जैन की गली में जैन में प्रभ तन्देबी हमेशा काका की कपता कि अरैं काफी महत पुड रूची रखती थी और आपको बताने चाहूंगा बच्पन से ही थाหास का गुर। दोस्तों काका का बच्पन काफी संगरसो से बीता और दोस्तों बताने चाहूंगा पिता की जल्दी मौत होनी के बाद भै अपनी ननिहाल इगलास चले गए और वहां पढ़ने लगे गरीबी में काका ने चाट पकोड़ी तक बेंची हसे का गुड़ून में बच्पन से ही पर जिया दोस्तों आपको बताने चाहूंगा कि सोरा बस्ता में काका इगलास से आत्रस बापस आ गए थे और यहां आकर नोकरी करने लगे लेकिन कुछ दिन बाद नोकरी छूट गई काका चित्र कला में भी काफी दच थे उन्होंने चित्र साला भी चलाई लेकिन भै भी नहीं चली उन्हें संगीत का भी काफी घ्यान था इसके बाद उन्होंने संगीत नामक पत्रका का प्रकासन सुरू किया इसका प्रकासन अभी भी हो रहा है लेकिन इन सब उतार चड़ाओं के बीच उन्होंने लिखना नहीं चोड़ा कुछ समय बाद उनकी पहली कपता गो पताना चाहूंगाा। स्टुएंट नाम बड़े दर्सन छोटे नगरपाल का बर्णन नाम सुरूप का बेद जम और जमाई दहज की बारात हिंदी की दुर्दसा पुलिस महीमा गूम महातस से सुरा समर्थन मोटी पतनी पंचवूत पिल्ला तेली को ब्यहा मुर्गी और नेता कुछ तो स्टेंडर बनाओ बिरिष्टचार अनुसासन हिंता और बिरिष्टचार एर कंडीशनर नेता खटमल मचर यूद सारे जहां से अच्छा जिया दोस्तों इनकी काफी रचनायती और आपको बताता चलों कपता संग रहे तो काका की फुल जड़िया काका के प्रहेशन लूट नीती मंथ खिल खिला हट काका तरंग जैवोलो बेहिमान की यार सब तक काका के बेहेंगं बाड़ जिया दोस्तों ये काफी इनकी कपतर संग रहे थी जिया दोस्तों का बताने चाहूंगा काका हतरसी बहुत ही अपने जीवन में सुदर और सच इंसान थे जो हमेशा रोते हुए को भ मिश्द हसने और दूसरों को हसाने में ही असली जीवन का और असली सुख का मैं है जिया दोस्तों इसी के साथ बताना चाहूंगा काका हतरसी की मिरती हुए तो दोस्तों जिस दिन उनका जन्म हुआ था उससी दिन उनकी मिरती हुई जिया दोस्तों 18 सितंबर 1995 को दुनिया स से रुक्सत हो गए जीवन से जुड़ी कुछ बातें कुछ गटना है जो मैंने आपके साथ सेयर की तो दोस्तो कमेंट सब्सक्राइब करें तक हम आप तक और अगली आने वाली वीडियो एक से एक बेतर इस्टोरी पहुंचाते रहें दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स वीडिय आप तके बाते हैं